Hello everyone, welcome to abhipedia. Abhipedia पे मैं सनी मोसले बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सबका। देखिए, जैसा कि हम अगेन परसेंटेज के क्वेश्चंस कर रहे हैं और बड़े अच्छे क्वेश्चंस कर रहे हैं, मैंने बेसिक से मॉडरेट से एडवांस लेवल की आपको इस पर तैयारी करने की सोची है, ठीक है। तो उसी हिसाब से हम आज की प्रिपरेशन को बेटा आगे लेके चलेंगे, ठीक है। आज Percentage 2 है हमारे पास, तो बढ़िया से क्वेश्चंस के लिए तैयार हो जाइए। बहुत बढ़िया क्वेश्चंस है और मजा आने वाला आपको। मेरा नाम है सनी भोसले, आप जुड़ रहे हैं abhipedia पे। क्लियर है? प्लीज़ प्लीज़ एक काम आपने ज़रूर करना है। सबसे पहले तो आपने क्या करना है बेटा, वीडियो को लाइक करें, इसको शेयर भी करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, आपने सब्सक्राइब भी करना है इस चैनल को, ठीक है। चलिए, बेल आइकन होगा उसको प्रेस कीजिएगा तो आप सब्सक्राइब हो जाएंगे और आने वाली बढ़िया वीडियोस आपको मिलनी स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए बच्चों, करते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन। 17 क्वेश्चन मैंने पार्ट 1 में किए थे, अब 18 से मैं शुरू कर रहा हूँ। चलिए, what is the number whose 20% is 30% of 40, मतलब क्या इसका, whose 20% is 30% of 40, मतलब मैंने माना let number is equal to x, clear है। मैंने मान लिया कि नंबर मेरे पास x है, वो क्या कह रहा है 20% is 30% of 40, यानी इसका 20% of x is equal to 30% of 40, clear है। यानी 20/100 of x is equal to 30/100 of 40, is that clear? तो देखिए 2 0 से बेटा 2 0 कट गए, तो ये मेरे पास क्या हुआ 1/5, तो x बटे 5 is equal to कितना हुआ 3 चौके 12, तो x कितना आ गया मेरे पास 60, जो कि मेरे पास क्या ऑप्शन नंबर <laughs> सी। देखो अब सीधी सी बात है यार, अब यहाँ पे जुड़ो तो कुछ बिना पेन चलाई करें। देखो 30% ऑफ 40 सीधा सीधा 12 आ रहा है। कोई नंबर जिसका 20% 12 हो, यानी 1/5 की वैल्यू डायरेक्ट क्या मेरे पास 12, तो मतलब इस स्टेप पे आपको डायरेक्टली आना है, तो एक ही वैल्यू कितनी होगी, टोटल होगा 12 पंजे 60, तो आंसर क्या होगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? सो अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ता हूँ बच्चों मैं। चलिए जी, इनकम वाला क्वेश्चन आ गया, चलो करो इस क्वेश्चन को। ऐसे क्वेश्चन हमने काफी किए हैं, तो अब आप करेंगे तो दिक्कत नहीं होगी। चलिए <coughs> the income of question number 19 कर रहे हैं। The income of A is 20% higher than that of B, मतलब ए की इनकम बी से 20% ज्यादा है। The income of B is 25% less than C, कि बी की इनकम क्या है जो सी से 20% कम है। What percent of A's income is of C's income, ये अच्छे क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन बेसिकली प्री में आपसे पूछे जाते हैं। चलिए, the income of A is 20% higher than that of B. चलो अगर मैं बात करूं ए और रेशो बी, है ना, the income of A is 20% higher than B, यानी 20% का मतलब क्या है बच्चों मेरे पास 1/5 कि अगर ये 5 है तो ये 6 हुआ, तो बिल्कुल simple. The income of B is 25% less than C. 25% का मतलब क्या हुआ, 1/4। B is 25% less than C, यानी ये 4 है तो ये कितना हो गया, 3 हो गया, सिंपल सी बात। 25% का मतलब 1/4, तो ये वो 5 और ये कितना हुआ 3, तो 6 दिया कितना हो गया 18, 5 दिया 15, 5 ओके 20। कुछ सेटिस्फैक्ट्री आंसर दिख नहीं रहा, चलो देखते हैं। What percentage less than A's income that of C, मतलब ए और सी का देखो, ए अगर 18 तो सी कितना बेटा 20 है, यानी 9:10। तो बेटा ए कितना कम है, ए किससे, सी कितना है 10, ठीक है, इंटू ऑफ 100%। तो my answer is option number C 10%। Is it? Let me check this, check it again. तो ऑप्शन नंबर मेरा सी बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। <coughs> चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 20। <coughs> अब इस क्वेश्चन को आप कैसे करेंगे देखो, please try to do this question. To pass an examination a candidate need 40% marks. भाई मतलब किसी एग्जाम में पास होने के लिए कैंडिडेट को 40% मार्क्स चाहिए। All the question carry equal marks. A candidate just pass by getting 10 answer correctly by attempting 15 of the total marks, total question. देखो अब मुझे एक बात बताओ, मैं आपसे एक बात पूछूं, उसने क्या किया, उसने कभी भी नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं की, याद रखना, उसने नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं की है, नंबर एक। नंबर दो क्या है, मुझे कितने क्वेश्चन पास चाहिए, 40%। और उसने क्या किया है कि अगर आपने देखो, मैंने माना let total question be x, clear, total question x मान लिए। अब मेरी बात सुनो, उसने क्या बोला कि भाई कितने क्वेश्चन कितना चाहिए पासिंग परसेंट, यानी 40% ऑफ एक्स चाहिए, पासिंग चाहिए कि नहीं चाहिए। और कितने मार्क्स, उसने क्या किया 15 क्वेश्चन किए थे, इसमें 10 क्वेश्चन सही हुए तो पास हो गया, सीधी सी बात भाई, बात ही खत्म हो गई। उसने क्या बोला <coughs> कि कोई कैंडिडेट 40% मार्क्स लेके पास होता है, बिल्कुल सही है। बट अब उसने क्या बोला, उसने ये बोला कि अगर आपने 15 में से 10 क्वेश्चन सही दे दिए ना, अटेम्प्ट किए 15 और 10 क्वेश्चन दे दिए सही, तो भाई आपके पास क्या हुआ, पास हो गया, नेगेटिव मार्किंग की बात नहीं हुई। तो आप कहोगे 40% of x is equal to 10, तो 100% ऑफ एक्स कितना होगा, इंटू 2.5, तो उसको भी 2.5 कर दो, आंसर कितना आ गया, option number 8, 25 question. <coughs> Very simple question था, बहुत सिंपल था, कुछ था ही नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ चलेंगे। Water contain 14.2/7% of hydrogen and rest is oxygen. In 350 gram of <coughs> water oxygen will be. चलो देखो, आपको पता है वाटर किससे मिलके बनता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, H2O, ठीक है। अब उसने क्या बोला, 350 ग्राम वाटर है, वाटर है, क्लियर है। एंड उसने क्या बोला, 14.2/7%। देखो अगर इसकी बेटा वैल्यू याद रहेगी तो बहुत पॉजिटिव रहेगा हमारे लिए, कितनी वैल्यू रहेगी, 1/7। तो इसका मतलब अगर मैं हाइड्रोजन की बात करूं 1/7 है, कितनी होगी, 50, बचा वो 6/7 कितना होगा, यानी 300। अगर ये मेरे पास हाइड्रोजन है तो मुझसे क्या पूछ रहा है, कितनी होगी, option number 300। <coughs> Very basic question, बहुत इजी क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं। <coughs> चलिए, 38 litre of milk was poured into a tub and the tub was found अपना कितना, 5% एम्प्टी। देखो सीधी सी बात है, बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन है। इस तरह कोई टब है ना, सिलेंड्रिकली हो सकता है टब तो मेरे पास। उसने बोला यार यहां तक भर दिया, ये सारा फिल आउट है और ये 5% एम्प्टी है, तो आप क्या कहोगे सर, 95% फील्ड है। और अगर ये 95% फील्ड है तो मुझे क्या बोला है, 95% की वैल्यू कितनी दी है, 38 लीटर। तो मुझे किसकी वैल्यू निकालनी है, 100% की। देखो सिंपल सी बात है, इसको काट दो, ये 5 19 और 20 50 100, 20 19 की वैल्यू कितनी है, 38, 2 टाइम्स, 20 को भी 2 टाइम्स कर दो, आंसर is 40 litre. बात खत्म। ऑप्शन नंबर कितना आया, 38 और इसका डिफरेंस कितना है, option number B is the right answer. <coughs> So easy से क्वेश्चन है, कोई ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। चलो ऐसा क्वेश्चन हमने पहली क्लास में भी किया था, आज भी करना है। If the height of the cone is increase by 50%, कि आपको क्या बोला जा रहा है कि किसी कोन की हाइट मैंने कितनी इंक्रीज कर दी बच्चों, 50%, then what is the percentage increase in volume of the cone. देखो इसका मतलब क्या है, अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं 1/3 पाई, जहां पे आर होता है मेरा रेडियस, अच्छी होती है मेरी हाइट, ठीक है जी। If the height of the cone is increase by 50%, देखो हाइट कितनी है 50% का मतलब 1/2, यानी ओरिजिनल और फाइनल। अगर हाइट शुरू में 3 थी, अब कितनी हो चुकी है 3, सिंपल सी बात है। What is the percentage increase in volume, देखो वॉल्यूम क्या होगी अगर मैं बात करूं, initial pi r1 square h1 और दूसरी क्या होगी 1/3 पाई। क्वेश्चन में देखो, क्वेश्चन बेटा रेडियस को लेकर कोई खुलासा नहीं किया हो तो मैं क्या बोलूंगा, R initial is equal to R final, यानी R1 बराबर R2 है मेरे पास, क्लियर है। तो 1/3 पाई कैंसिल, R square भी कैंसिल। तो हाइट कितनी थी शुरू में 2, अब कितनी हो चुकी है 3। मुझे क्या बताना है इंक्रीमेंट। सो भाई एक का इंक्रीमेंट कितने पे 2 पे, ये कितना होता है मेरा ऑप्शन नंबर सी 50%। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन, बहुत बेसिक क्वेश्चन था, इसमें कुछ भी खास क्वेश्चन में मेरे पास नहीं था अभी तक। तो चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन पे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर 24 प्लीज ट्राई करेंगे, आप लोग ट्राई कीजिए क्वेश्चन, मैंने आपको टाइम दिया, प्लीज ट्राई this question बच्चों। If the salary of X is 20% more than salary of Y, देखो अगर मैं 20% की बात करूं कितना हुआ मेरे पास 1/5, बस X ratio Y लिख लो, X की 20% ज़्यादा है तो Y अगर 5 हुआ तो ये कितना हो गया 6 हो गया। Then by how much percentage is salary of Y less than X, यानी Y की सैलरी लेस से कितना लेस है, तो क्या कहोगे भाई एक कम है किससे 6 से गुना 100%, तो ये कितना हुआ, ये परसेंट है सारा का सारा, ठीक है जी, 50 हो गया और ये 3 हो गया। तो answer is option number C 50/3। तो जिन क्वेश्चन में टाइम नहीं लग रहा है हम बिल्कुल भी समय बर्बाद <coughs> नहीं करेंगे, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहा हूं मैं। <coughs> A person spent 30% of salary on rent, 25% on food, 20% on children's education, 12% on electricity and balance is 1040। देखो क्वेश्चन में कहीं भी रिमेनिंग की बात नहीं हुई है, या बात करो ऑफ रिमेनिंग, तो मैं सीधा सीधा माइनस करता जाऊंगा। देखो मैंने माना let salary is equal to 100%, clear है। देखो उसने क्या बोला, spend 30% of salary on rent. देखो रेंट पे कितनी गई 30%, फूड पे कितनी गई भाई 25%, एजुकेशन पे कितनी गई 20%। और मेरे पास एक और बचा है, 30 हो गया, 25 हो गया, 12 ऑन इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी कितनी 12%। तो ये कितना हो गया 3 2 5 2 7 75 76 70 10 87, यानी आप क्या बोलोगे भाई 87%। क्लियर है भाई, 87% होगी आपके पास स्पेंड। तो रिमेनिंग कितनी बची, 100% माइनस ऑफ 87%, तो यानी रिमेनिंग कितनी बची 13% ऑफ सैलरी रिमेनिंग बची। और एक्चुअल में कितना दिया हुआ 1040, सो 1% ऑफ सैलरी कितना बचा 1040 डिवाइडेड बाय कितना 13, तो 13 8 104 80, तो 100% ऑफ सैलरी कितना होगा 8000। Option number A is the right answer. Clear है, तो 25 का ए बिल्कुल सही आंसर है। Let us move down to the next question. <coughs> चलिए भाई, अब ऐसा क्वेश्चन तो आप ही को करना पड़ेगा। चलिए 50% of x minus y is equal to 40% of x plus y, then what percentage of x is y। करो जरा क्वेश्चन, करिए फटाफट इस क्वेश्चन को बच्चों, आप ही नहीं करना है क्वेश्चन। देखो 50% ऑफ x minus y यानी is equal to 40% of x plus y, यानी 50/100 of x minus y is equal to 2/5 of, या इसको ऐसे लिखो 40/100 ऑफ x plus y, 100 से काटो 100, 0 से काटो 0, 5 of x minus y is equal to 4 of x plus y, है ना। चलिए 5x minus 5y is equal to 4x plus of 4y, so 5x minus 4x 4y plus 5y, तो कितना आ गया बेटा मेरे पास x is equal to 9y, x by y is equal to 9/1। अब क्या पूछ रहा है <coughs> what percentage of x is y, यानी x y का कितना परसेंट है, यही पूछ रहे हैं। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, सिंपल सी बात है, y का पूछ रहे हैं तो 1/9 गुना 100%, ये कितना होगा 11 1/9%। क्लियर हुआ क्वेश्चन, मजा भी आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं बच्चों। <coughs> चलिए ये क्वेश्चन बहुत दमदार है, आराम से करेंगे इस क्वेश्चन को, करिए जरा।
देखिए अब यहाँ से बहुत तगड़े क्वेश्चन शुरू हो रहे हैं तो ध्यान से, ठीक है। ये सारे आपके अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। Person bought two articles X and Y from a departmental store. देखो एक्स को सामने कुछ नहीं ना, कोई वेरिएबल नहीं लेंगे, जो क्वेश्चन में दिया उसी को लेके चलेंगे। The sum of prices before sale tax was 130। There was no sale tax on article X, but X पे कोई सेल्स टैक्स है ही नहीं, बी थोड़ा ब्रांडेड आइटम हो सकता है, and 9% of sales tax on Y. The total amount the person paid including the sales tax was 136.75. What was the price of Y before sales tax? करिए बेटा कैसे, how will you do <coughs> this question? ये आपके लिए एक टास्क है, एक टारगेट है, आपके लिए चैलेंज है। करो इस क्वेश्चन को। देखो आप तो करो, वीडियो रोक के देख सकते हैं, मैं करूंगा इसको एलिगेशन से, क्योंकि आप कहां पढ़ रहे हैं बेटा, abhipedia पे। यहां पे अगर कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा। You can compare this solution, आप ये सोल्यूशन कंपेयर कर सकते हैं किसी भी जगह जाके, ऐसी बहुत जगह कम मिलेगा। देखो मेरे पास क्या है, एक एक्स है एक वाई है, और मुझे क्या दिया, एक्स प्लस वाई कितना दिया <coughs> 130। सपोज करो ये काउ एंड हेन वाला क्वेश्चन है, पैर वाला। सपोज करो सिर्फ एक्स ही था पहले, तो कितना होता मेरे पास प्राइस, 130 होता। सपोज करो पहले सिर्फ एक्स ही था, उसके बाद क्या था भाई, <coughs> अगर सिर्फ वाई होता, वाई 130 होता प्लस 9/100 ऑफ कितना, 130। ये समझने वाली बात है कि अगर एक्स एक्स होता खाली मेरे पास तो कितना आता बच्चों, 130। अगर वो सिर्फ वाई होता तो वो कितना आता, 130 जमा इसका 9%, because question ने बोला है 9% sales tax on the article Y, तो ये कितना होता है 130 प्लस 117 यानी 11.7 यानी 141.7। क्लियर है, 141.7। ये I think clear हो चुका होगा आपको। <coughs> और अल्टीमेटली जब आपने देखा तो आप कितने रुपए पे कर रहे हो, समझ आ गई बात। ये बिल्कुल काफी जगह कॉपी होने वाला है वो क्वेश्चन, मुझे पता है बहुत जगह कॉपी होने वाला है सोल्यूशन, मुझे अभी से पता है, ठीक है। सो टेंशन मत लो, आप लगे रहो बस abhipedia के साथ। देखिए माइनस करो, यहाँ कितना आएगा बेटा 141.70 माइनस 136.75 और ये कितना आएगा 136.75 माइनस 130। क्लियर? शायद आपको ना भी दिखे ये, तो देख लीजिए 136 माइनस 130 यहाँ लिख देता हूँ मैं। तो x और y मेरे पास फाइनली कितना आ रहा है, देखो इसको माइनस करो, ये कितना आएगा भाई, मैं अगर मैंने 0.25 लिया तो ये कितना बन गया 137 प्लस 37 4.70, तो ये कितना बना 4.95। <coughs> क्लियर है? और y कितना बना आपके पास 6.75। <coughs> अब देखो प्राइस कैसे होता है आपके पास पर यूनिट, यानी ये आपके पास किसका रेशो आया प्राइस का, तो ये कितना आ गया बेटा देखो 495 डिवाइडेड बाय 675। फिर इसे 5 से काटे कितना आएगा 99, इसे काटो 5 से 13 पंजे 65, तो कितना बचा 650। तो क्या ही कट रहा है 9 से 11, 9 1 9, 9 पंजे 45, तो कितने बजाएगा 15 पे, तो ये कितना आ गया 11:15। क्लियर है? होपफुली आपने नोट कर ही लिया होगा। तो बेटा मेरे पास अल्टीमेटली कितना दिया, चलो यहाँ लिख देता हूँ मैं, मेरे को कितना दिया है टोटल मिला के 26 यूनिट, 26 की वैल्यू कितनी दी है 130, तो एक की वैल्यू कितनी हुई 130 बटे 26, यानी 13 दूनी 26, 13 10 और 5, तो डेफिनेटली 15 की वैल्यू कितनी होगी इंटू 5, यानी कितना होगा 75, 11 गुना 5 कितना होगा भाई 55, 75 प्लस 55 कितना हो सकता है 30, तो वाई का कितना होगा <coughs> ऑप्शन नंबर ए 75। तो मजा आएगा ये क्वेश्चन देखिए, मुझे कंफर्म है यार ये क्वेश्चन ऐसे करके आपको कंफर्म कॉन्फिडेंस भी आया होगा और मजा तो यार कंफर्म है, मुझे पता आया ही आया होगा। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये सोल्यूशन देख ले आप लोगों को थोड़ा एनर्जेटिक ना फील हुआ हो। क्लियर है? मजा आने का मतलब है एनर्जी लेवल का बढ़ जाना, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से हमने यहाँ पे किया है। क्लियर है? <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहा हूँ बेटा मैं। चलिए, in a hostel the room rent is increase by 20%, ठीक है, तो मतलब रेंट क्या हो रहा है आपके पास 20% इंक्रीज हो रहा है। If the number of rooms hostel, अब रूम भी इंक्रीज हो गए 20% से, what is the percentage change in the whole collection at the cash counter. देखो जरा, अगर मैं बात करूं इनिशियल फाइनल, <coughs> अगर मैं बात करूं रेंट की, हमें अच्छे से पता है 20% का अर्थ क्या होता है यार, मतलब क्या होता है 1/5, कि रेंट अगर 5 था बेटा तो भी कितना आ गया होगा 6 आ गया होगा। क्लियर है? और अगर रूम्स की बात करूं मैं, पहले 5 थे तो अब कितने हो गए होंगे 6 हो गए होंगे।
बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन था ये कि अगर मैं ऐसे ही बोल दूं the population of town increase by 20% per year, find the population increase after 2 years, तो सेम आंसर आना था क्योंकि परसेंटेज सेम है। 5 गुना 5 25 और 6 गुना 6 36। प्रोडक्ट कंसिस्टेंसी का क्वेश्चन है ये, कांस्टेंट प्रोडक्ट वाला। तो यानी जो वैल्यू 25 से अब कितने हो चुके बेटा 36, कितने का इंक्रीमेंट 11 का कितने पे 25 पे गुना 100%, तो 25 चौके 100, 11 चौके कितना हो गया option number C 44। That was very good question, easy question था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ रहा हूँ मैं। चलिए question number 29, X, Y and Z are three members such that X is 30% of Z and Y is 40% of Z. If X is P percent of Y then what is value of V? देखो X Y Z तीन है, X is 30% of Z यानी X, देखो 30% का मतलब क्या हुआ मेरे पास 3/10, अगर ये 10 है तो 3 हो चुका ही, and Y is 40% of Z, ठीक है, तो Y कितना है मेरे पास, ये पहली बात होगी। दूसरी बात होगी Y is 40% of Z, मतलब 40% का मतलब क्या हुआ 4/10 यानी 2/5, क्लियर है। अब यदि ये 5 था तो ये 2 था, डायरेक्ट भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हुआ 10, ये हुआ कितना 5, तो 5 3 15, 10 पंजे 50 और 20 15 10 दूना 20, क्लियर है। तो 5 3 15 10 और 4, क्लियर है। अब क्या पूछ रहा है आपसे वो, if x is p percent of y then what is the value of p। देखो अब x की बात करूं और मैं y की बात करता हूं, है ना। x कितना है 3, y कितना है 4। X is what percent of y का मतलब क्या है, x बटा y, यानी 3/4 गुना 100%, ये कितना 25, 25 या 75 यानी कितना 75%। Option number D is the right answer of this question. Clear है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था बच्चों, क्लियर है। चलिए क्वेश्चन नंबर 30 की तरफ बढ़ते हैं। <coughs> करो जरा इस क्वेश्चन को रिपीट करें, करो शाबाश। <coughs> देखो, the train fare and bus fare between two station is in the ratio 3:4। If the train fare increase by 20% and bus fare increase by 30%। चलो मुझे क्या दिया, ट्रेन फेयर दिया, ये क्या दिया बस फेयर।
चलिए क्या दिया next, if the train fare increase by 20%। देखो अगर मैं बोलूँ ये मेरे पास 3 था, ये मेरे पास 4 था, चलेगा, एक जीरो लगा देते भाई, अभी भी 3:4 में ही है, ठीक है। वो क्या कह रहा है मुझे, if the train fare is increase by 20%, देखो ये कितना इंक्रीज हुआ 20%, यानी इसका 20% 6 हो गया, यानी अब कितना हो गया 36। And bus fare increase by 30%, तो इसका 30% कितना हुआ प्लस 12 हो गया, तो ये कितना हो गया 52। तो अब मुझे क्या बताना है कि भाई bus fare increase by 30%, then what is the ratio between revise train fare and revise bus fare. तो ये 36 था, ये कितना हो गया 52, यानी 4 निमा 36, 13 चौके 52, यानी 9/13। Option number A is the <coughs> right answer. That is the beauty of abhipedia, कितने आसानी से हम क्वेश्चंस को करवा देते हैं, वरना आप क्या देखोगे 3 और 4 को पॉइंट्स में लेके पता नहीं क्या क्या करवाया जाता है और फिर उसको आप सॉल्व करते हो, फायदा नहीं है ऐसे करके। बड़े स्टैंडर्ड जगह आए हो तो स्टैंडर्ड पढ़ना है बिना किसी वेरिएबल के, क्लियर है। चलो ऐसा ही क्वेश्चन नंबर 31 है, एक पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए, the price of an article is X percent increase by, the price of an article X increase by 20% every year. वो कह रहा है भाई एक्स है ना 20% every year and price of article Y increase by, और वाई का कितना हो रहा है 10% every year. In the 2010, अगर 2010 की मैं बात करूं, X and Y, X article was 5000, X कितने का था भाई 5000 का, और वाई कितने का था, it has to be 2000 not 22,000। In which year the difference in their prices exceed 5000, मतलब इनके बीच का जो डिफरेंस है 5000 कब टपेगा, आपने ये बताना। देखो अगर मैं बात करूं एक्स कितना बढ़ रहा है 20%, तो 5000 का 20% 1/5, यानी कितना हुआ 1000 रुपये प्लस 1000 रुपये बढ़ गया, यानी 2011 में जो इनका फेयर होगा वो कितना होगा, एक्स पहुंच चुका है 6000 पे। अभी इनका डिफरेंस कितना है, ये डिफरेंस लिख लेता हूं मैं यहाँ पे, यहाँ पे डिफरेंस कितना होगा देखेंगे, इसका कितना बढ़ रहा है बेटा 10%, तो ये कितना हो गया 2200, तो डिफरेंस कितना आ गया आपका 3800। But according to question sorry ये कितना होना चाहिए 5000। नेक्स्ट देखो अगर मैं बात करूं 2012 की, ठीक है, ये कितना बढ़ रहा है 20%, तो 6 दूनी 12 यानी कितना 1200 बढ़ेगा, ये कितना हो गया 7200।
ये कितना होगा 7200 हो गया। तो ये कितना हो जाएगा 10% बढ़ेगा यानी प्लस 220, तो ये कितना बढ़ गया 220 बढ़ गया, 2420 हो गया। डिफरेंस कितना आ गया 2420 7200। बताओ जल्दी से कितना आ गया डिफरेंस, 5000 तो कमी दिख रहा है मुझे अभी भी। क्लियर है? देखो ये कितना हो गया 80 जोड़ोगे 2500, 80 जोड़ने पे 2500 आ गया, 2500 प्लस 2500 2500 और 4700 4780 आ गया। जोड़ के देख लो 2480 प्लस 4700 2420 4780, ये कितना होगा 0 8 2 10 11 1 2420 ना, सॉरी 8 2 10 0 4 7 4 11 12 का 2 हासिल 1 4 2 6 7 7200। क्लियर है? अब देखिए जरा 2013 की बात करें जरा, इसका 20% होगा 1440 यानी 7200 1440, ये कितना होगा 8660 8640। और भाई साहब ये कितना बढ़ रहा है 10% यानी कितना बढ़ेंगे 242 यानी 2420 242 2 6 8 6 2 यानी 2662। क्लियर है बात? 2662 क्या इतना ही आएगा? प्लीज क्रॉस चेक कीजिए एक बार क्या इतना ही आ रहा है, फटाफट से क्रॉस चेक करेंगे। चलिए अगर मैं देखना चाहूँ क्या इतना ही आ रहा है ये, यस 2662, मैंने फिर भी क्रॉस वेरीफाई किया है इसको कि मुझे कैलकुलेशन मिस्टेक ना आए। क्लियर है? सो आप देखो डिफरेंस कितना आ गया इनका, यानी 8640 और 2662। देखो अगर इसमें 5000 जोड़ता हूं तो कितना होगा 7662, यानी डेफिनेटली ये नंबर 7662 से ज्यादा, तो मेरा आंसर क्या आ गया 2013, और यही मेरा आंसर है। क्लियर है? तो मैंने क्रॉस चेक किया है क्योंकि कैलकुलेशन मिस्टेक होने के चांसेस थे। चलिए let us move down to the next question. <coughs> चलिए क्वेश्चन नंबर 32 क्या कह रहे हैं, the number of item in a booklet is n, in the first year there is a increase of x percent in this number and subsequently year there is a decrease of x percent. At the end of the 2 years what will be the number of item in the booklet? करिए क्वेश्चन।
What will be the number of item in the, oh sorry, देखो मेरी बात सुनो, सपोज करो मेरे पास x की वैल्यू होती है 10%, तो मैं क्या करता भाई, 10 से नंबर क्या हो गया 9, 10 से क्या हो गया 9, तो यानी जो 100 थी वैल्यू कितनी हो चुकी है मेरे पास 81, सीधा सीधा 19% आ गया, मतलब ऐसे कर सकते हो। या एक चीज और होती है मेरे पास, क्या होती है, x plus Y या plus minus x y by 100। देखो यहां इसको अप्लाई करते हैं, 10% decrease, 10% decrease plus 10 into 10 by 100 minus 20 plus 1, ये भी 19% आ गया, माइनस का मतलब कमी। तो यहां पे कितना x percent है, तो बस यहां लगा दो x minus x minus x plus x into x divided by 100। Clear है? तो बेटा ये कितना आ गया x square by 100, यानी इतने की कमी है, कितने की कमी आएगी मेरे पास, तो क्या होगा, हमेशा लेस देन एन होगा, क्योंकि जब आप क्या करोगे, आप अगर x negligible नहीं है तो जहां तक दिया क्वेश्चन में नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुछ तो घट रहा है ना भाई, निग्लिजिबल की बात भी नहीं सोचनी है इसमें, ठीक है। ये तो क्योंकि बच्चे जब सोचते हैं वो डिपेंड एन की वैल्यू पे करते हैं, वो कहेंगे अगर एक्स इतना छोटा हुआ तो कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, क्वेश्चन पूछा हुआ है तो आंसर भी मुझे एक्यूरेटली देना है इसका। क्लियर है? तो आंसर क्या होगा इसका, लेस देन एन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन 33। चलो करो, आप करो इस क्वेश्चन को। A trader gives successive discount of 20%, 10% and 5% respectively. वो क्या कह रहा है, सक्सेसिव डिस्काउंट है भाई 10% का, 15% का, अपना कितना 10%, 20%, 10% और 5%। What is overall discount, बताओ जरा क्या होगा आंसर। दो तरीके से करेंगे इसको, करो जरा <coughs> फटाफट करो शाबाश। देखो सबसे पहली बात, सपोज करो नंबर 100 था, 20% घटा दो, 20% बोले तो 80 आ गया, डन। चलो इसका काम खत्म। उसके बाद 5% घटा दो, इसका 5% कितना होगा, 1/20, <coughs> यानी -5 करो, और सॉरी -4 करो, 76। क्लियर है? अब इसका 10% कर दो, इसका 10% कितना हुआ, यानी 76 माइनस ऑफ 7.6, तो ये कितना आ गया भाई मेरे पास, 7 माइनस करो पहले, 69 माइनस 0.6, तो ये कितना आ गया 68.4। यानी जो वैल्यू 100 थी मेरे पास कितनी हो चुकी है 68.4, यानी इन दोनों का डिफरेंस कितना है 31.6, जो कि ऑप्शन नंबर बी है मेरे पास। <coughs> क्लियर है? देखो बट आपने ऐसे करना नहीं, मैं हमेशा कंपेयर करके क्यों दिखाता हूं, ताकि आप लोगों को पता चले कि abhipedia पे ऐसा क्या करवाया जा रहा है जो बाकी जगह हम नहीं कर पा रहे हैं। क्लियर है? जो बाकी करवा ही नहीं रहे, सोच भी नहीं सकते, वो हम वो करवा रहे हैं भाई।
चलो देखो जरा, अब देखो अगर मैं बात करूं 20%, 20% का मतलब होता है 1/5। चलो आपको आंसर तो पता चलेगा, इसको मिटा दूं मैं सारे को, क्योंकि अगर वैल्यू चेंज होते हैं आपको फ्रैक्शन वैल्यूज आती हैं, लाइक 19% आपको आ जाता है, कुछ 16 2/3%, 11/9%, तो यहाँ पे निकालना आपके लिए दुविधाजनक यानी मुश्किल हो सकता है। क्लियर है? चलो भाई 20% का मतलब 1/5, यानी 5 रुपए की चीज़ पहले डिस्काउंट में 5 रुपए की चीज़ आप कितने की बेच रहे हो भाई, 4 की। दूसरे में कितना आपके पास 10%, इसकी वैल्यू कितनी होती है 1/10, यानी 10 की चीज़ कितने में, 9 में। और तीसरी चीज़ 5%, यानी 1/20, यानी 20 की चीज़ कितने बेटा 19 में। देखो काट दो इसको, यानी ये कितना आएगा 4 पंजे 20, पंजो पंजे 25, 25 गुणा 10 कितना हुआ भाई 250। और 19 गुणा 9 कैसे करोगे आप, 20 माइनस 1 गुणा 9, 180 minus 9 is how much, 171। Clear है? देखो डिफरेंस कितना है दोनों का, और ये कितना हो गया 29 और 50, 79। तो आप क्या हो गए भाई, 79 का डिस्काउंट मिला कितने पे, 250 पे, गुना ऑफ 100%। तो काटो जरा इसको, पंजो पंजे 25, 5 दूने 10, तो 7 दूनी 14, 9 दूने 28, सॉरी 9 दूने 18, 7 दूने 14, 9 दूने 18, तो 140 प्लस 18, 158 डिवाइडेड बाय 5, तो जो कि कितना आएगा 31.6। अब मेरी बात सुनो, यहाँ पे भी एक कैलकुलेशन का ट्रिक है जो मैं आपको बताना चाहूँगा। देखो जैसे मैंने बोला भाई 4/2 कितना, 4/5 कितना होता है, आप कहोगे कैलकुलेट करके 0.8। मैं ऐसे नहीं करने वाला, मैं क्या करूँगा 4/5, इसको भी 2 से मल्टीप्लाई कर दो, इसको भी 2 से कर दो, ये कितना का 8/10। यानी डिनोमिनेटर में अगर 5 दिखता है तो उसको गुना 2 करोगे तो डिनोमिनेटर में कितना आ जाएगा बेटा अपने पास, डिनोमिनेटर में हमारे पास आएगा अपना, डिनोमिनेटर में कितना आ जाएगा मेरे पास, डिनोमिनेटर में आ जाएगा मेरे पास उसका 2 गुना, है ना। तो ये कितना हो गया 31, 316 डिवाइडेड बाय 9, तो आंसर कितना आ गया 31.6, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहे हैं, फटाफट नोट कीजिए इसको। चलिए भाई, चलिए 34th question में चल रहा हूं मैं। <coughs> Question number 34 is X sell his goods 25% cheaper than Y and 25% dearer than Z। अब dearer का मतलब क्या है भाई, देख लेते हैं। X sells his good 25 cheaper than Y and 25% dearer than Z, how much percentage of Z goods cheaper than Y। देखो X sell his goods 25% cheaper than Y, यानी 25% का सीधा सीधा मतलब कितना है मेरे पास 1/4। क्लियर है, यानी 4 था तो 3 हो चुका है। क्लियर है। एंड 25 डीयरर टू Z, मतलब X की बात हो रही है, और 25 डीयरर टू Z again, यानी 4 था तो 5। चीपर का मतलब कम, डीयरर का मतलब महंगा, यानी फायदा ज्यादा। क्लियर है। देखो ये कितना आ गया 5, ये कितना आ गया 3, तो 4 3 हो गया 12, 5 3 हो गया 15 <clears throat> और 5 के कितना हो गया मेरे पास 20। How much percentage is Z's good cheaper than Y, कि Z के गुड Y से कितने ज्यादा कम है। सो Z और Y है ना, 12:20, तो 4 3 12, 4 5 20। Z के कितने कम है 2, किससे, Y से गुना 100%, 20 गुना 2 कितना होगा, ऑप्शन नंबर बी 40% is the right answer. Clear है, तो ये क्वेश्चन क्लियर हो ही गया होगा आपको। चलिए बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ रहा हूं मैं जल्दी से। क्लियर, फटाफट नोट कर लेंगे। <coughs> चलिए, I think we are left is one और two more questions. Yes, I think that is the last question of our day. Please करें इस क्वेश्चन को, मैं पूरा पूरा टाइम देने वाला हूं आपको इस क्वेश्चन के लिए। चलो करो। If P varies directly as Q and inversely square of R, अब क्या मतलब हुआ इसका देखो जरा। मुझे बोल रहा है P varies directly proportional to Q and inversely proportional to R square, मतलब P मेरा इस फॉर्म में है और ये क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। <coughs> ये क्वेश्चन क्या है बेटा, ये क्वेश्चन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब देखिए जरा क्यों इंपॉर्टेंट है देख लेते हैं। If P varies directly as Q inversely square of R, तो यानी P मैं बोल सकता हूं constant K Q by R square बोल सकता हूं, यानी मुझे Q चाहिए और मुझे R चाहिए, then I can calculate this value. Q देखेंगे और R, Q आएगा ओरिजिनली एंड फाइनली। ठीक है, अब देखो जरा, what is the percentage increase in P due to sorry okay, what is percentage increase in P due to increase in Q by 20%। Q 20% घटा तो 20% के सीधे से मतलब कितना होगा बेटा 1/5, कि जो वैल्यू 5 थी वो कितनी हो चुकी है मेरे पास 4, and a decrease in 20% in R, यानी R भी कितना हो गया, सॉरी इसमें इंक्रीज है, अब के P में इंक्रीज है, 5 से 6 एंड 5 से 4। क्लियर है? R decrease in R by 20%। अब देखो जरा, अगर मुझे क्या चाहिए, मुझे Q upon are square चाहिए, है ना, यानी Q initial upon R initial square ratio Q final upon R final का होल स्क्वायर। मुझे बेसिकली यार ये चीज़ें चाहिए, तो इसको देखो कैसे लिखेंगे, इसको हम मिटे देते हैं जरा जरा। देखिए क्यू इनिशियली कितना 5, आर इन ये इनिशियल हो गया, फाइनल हो गया, 5 का स्क्वायर रेशो क्यू फाइनल कितना 6 अपॉन 4 का स्क्वायर, यानी कितना हो गया 1/5 रेशो 6/16, यानी 3/8। तो 8 रेशो कितना हो गया ये 15, क्रॉस मल्टीप्लाई करो। क्लियर है? यानी जो वैल्यू 8 थी मेरे पास वो कितनी हो चुकी है 15, यानी आपको होगा भाई 7 का इंक्रीमेंट 8 पे गुना 100%, तो ये कितना होता है 87 1 बाय, because अगर मैं बात करूं 12.5% की वैल्यू कितनी होती है मेरे पास 1/8, इसको जब मैं 7 से मल्टीप्लाई करूंगा it will give me 87 1/2% which is equal to 87.5%। तो जिस दिन ऐसे खतरनाक कैलकुलेशन करने लग जाएगा मजा आ जाएगा। और ये कहाँ सीख रहे हो आप? वन एंड ओनली धमाकेदार चैनल abhipedia पे। क्लियर है? चलिए बेटा आज के लिए इतना ही, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। प्लीज़ इसको आप लाइक करें, आप इसको लाइक करें, शेयर तो आपने करना ही है, प्लस सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिए। चलिए thank you.